समझिए, हमने दुकान से एक पाँच रुपए का पेन ख़रीदा। इस तरह के हमने दस या बारह पेन ख़रीद लिए। अब हमें दुकानदार को पैसे देने हैं, तो क्या हम उनको पाँच रुपये, पाँच रुपये, पाँच रुपये दस बार देते हैं? नहीं, हम उनको इकट्ठा पचास रुपये देते हैं। किस तरह से? पाँच का दस गुना या बारह गुना करके इकट्ठा हम उनको पचास रुपये या साठ रुपये देते हैं। तो यही हमें बच्चों को भी समझाना है कि जो बार बार जमा करने का अमल है, इसको हम ज़र्ब का अमल कहते हैं। हमको बच्चों को यहाँ पर पहाड़े किस तरह से जमा की मदद से तैयार होते हैं, ये भी उन्हें हमें यहाँ पर समझाना है। साथ ही साथ ज़र्ब में जो खुसूसियात होते हैं, जैसे कि एक की कुछ ज़रबी खुसूसियात अलग होती है, सिफर की ज़रबी खुसूसियात अलग होती है, ये चीज़ें भी हमें उन्हें यहाँ पर समझाना है। और ज़र्ब जो अदद है जिससे हम ज़र्ब करते हैं, जिस अदद से हम ज़र्ब करते हैं उन्हें क्या कहते हैं, जो हासिल ज़र्ब होता है उसका क्या नाम है, ये तमाम चीज़ें हमें बच्चों को यहाँ पर समझानी है। तो जमात तीसरी का ज़र्ब का ये सबक हमें बच्चों को इस तरह से समझाना है कि वो अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में पेश आने वाले मामलात में ज़र्ब का इस्तेमाल कर सकें। और ज़र्ब में जो हिंसे हैं उनकी तरतीब की जो खूबसूरती है बच्चों को हमें वो भी यहाँ पर उन्हें समझाना है, ताकि ना सिर्फ उनकी इल्मी तरक्की हो बल्कि उनकी समाजी तरक्की हो, उनकी ज़हनी तरक्की हो और उनकी इस तरह से मजमूई तरक्की हो। तो आइए शुरू करते हैं जमात तीसरी का ये सबक ज़र्ब। शुक्रिया।